देश के सहकारी बैंकों में फ्रॉड के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। राज्यसभा में सांसद लहर सिंह सिरोया की तरफ से पूछे गए सवाल के जवाब में वित्त राज्य मंत्री भागवत कराड ने सहकारी बैंकों में हो रहे फ्रॉड के आंकड़े पेश किए। वित्त राज्य मंत्री ने बताया कि वित्त वर्ष 21-22 के दौरान सरकारी बैंकों में फ्रॉड के मामले सात सामने आए। वित्त वर्ष 22-23 में यह आंकड़ा 964 हो गया, यानी साल भर में फ्रॉड के मामलों में 34 फीसद की बढ़ोतरी देखी। इससे पहले वित्त वर्ष 20-21 के दौरान सहकारी बैंकों में जो फ्रॉड थे वो 438 मामले दर्ज किए गए थे। सर, ये फ्रॉड बढ़ने की वजह क्या है?
कोऑपरेटिव बैंक्स के कामकाज में पारदर्शिता की चुनौतियाँ सबसे ज़्यादा हैं। अगर आप रिजर्व बैंक के फैसलों को करीब से देखें तो हर आ, महीने कम से कम चार या पाँच रिजर्व बैंक के फैसले ऐसे आते हैं जिसमें किसी कोऑपरेटिव बैंक के कामकाज पर रोक लगाई जाती है या वहाँ ऑपरेशंस को लिमिटेड कर दिया जाता है। पूरा का पूरा सहकारी बैंकों का, कोऑपरेटिव बैंक्स का प्रबंधन गहरी अपारदर्शिता का शिकार है और चूँकि छोटे बेस के बैंक होते हैं, मैनेज मैनेजमेंट का दबाव ज़्यादा होता है और कोऑपरेटिव बैंक्स में राजनीति होती है, इसलिए वहाँ फ्रॉड की संभावनाएं और ख़तरे ज़्यादा हो जाते हैं। कोऑपरेटिव बैंक्स का पूरा जो आंदोलन है, उस आंदोलन में अब आ, कई तरीके की चुनौतियां हैं। अभी तक तो ये स्थिति स्पष्ट नहीं थी कि कोऑपरेटिव बैंक्स का रेगुलेटर कौन है, उसे कैसे रेगुलेट किया जाएगा। हाल के वर्षों में कानूनों को बदलकर यह स्पष्ट किया गया है कि रिजर्व बैंक इसके बैंकिंग हिस्से का को रेगुलेट करेगा।